नमस्कार, मैं आज बना रही हूँ अपना पारंपरिक स्वीट डिश पुआ। पुए कई तरह से बनाए जाते हैं, मैदे से, suji से, आटे से, चाशनी वाले पुए, माल पुए। लेकिन मैं आज बना रही हूँ suji के सूखे पुए। चार केले को लगभग डेढ़ सौ ग्राम चीनी के साथ मैं मैश कर दूँगी। इस बात का ध्यान रखना है कि केले का कोई गुठली ना रह जाए, इसे इसलिए अच्छे से मैश करके पेस्ट सा बना लेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे लगभग ढाई सौ ग्राम suji और उसके बाद मैं इसमें ज़रूरत के अनुसार दूध ऐड करूँगी। दूध को मैंने मेजर नहीं किया है, बस थोड़े थोड़े डालकर मैं बैटर बनाऊँगी। तो ये देखिए, थोड़े से दूध और डालूँगी। और जब बैटर की कंसिस्टेंसी पुए के लायक हो जाए, तब उसमें हम डालेंगे फ्लेवर के लिए आधा चम्मच कुटी हुई इलायची और एक चम्मच लगभग छोटे दाने के saunf, सबको मिला देंगे। मैंने इसमें एक चम्मच Desi ghee डाले हैं। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आपको Desi ghee के फ्लेवर पसंद हो तो आप इसमें डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसे ढककर छोड़ देते हैं। ढक्कन खोलने पर मैंने देखा कि ये जो बैटर है ये suji फूलने के बाद गाढ़ी हो गई है, तो थोड़ा सा दूध इसमें और हमने मिक्स कर दिया। एक कढ़ाई में तेल गरम करके इसमें एक एक चम्मच या कलछुल से इसमें हम डालेंगे और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर इसे बनाना है, क्योंकि हाई फ्लेम पर ये ऊपर से तो जल जाएगा लेकिन अंदर में कच्चा ही रह जाएगा। ये देखिए ये फूल गया है, इसे मैं पलट दूंगी और इसे पकने के बाद इसे निकाल लेंगे और फिर चम्मच से दूसरे पुए के लिए बैटर डालेंगे। इसमें हमें आराम से बनाना है, हड़बड़ में ये ख़राब हो जाएगा, क्योंकि एक साथ अगर कई पुए डालेंगे तो आपस में चिपक जाएंगे और वो ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए हमें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर और एक एक कर बनाना अच्छा रहेगा। ये देखिए ये भी फूल गया। तो इसी तरह से बारी बारी से हम सारा पुआ बना लेंगे।
और ये देखिए, रेडी है हमारा स्वीट डिश। तो आप इसे बनाइए, टेस्ट कीजिए और कमेंट कीजिए कि ये आपको कैसा लगा। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों।